अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइड के साथ बिलकुल फ्री अरे दोस्त, एक कावत है, सावधानी हटी तुर घटना घटी अक्सर शादी और सगाई के घरों में ना चोर उचक के गुशाते हैं तो तुम सावधान रहना है अच्छा एक बात बताओ ये खंबे के पीछे जो आदमी है ये कोई गाड़ वाड़ है क्या अरे गाड़ कैसे हो सकता मैं लग तुम लोग तो यूनिफॉर्म पेंते हो है ना हाँ वही हम भी ये समझा रहे थे सर सर चोरी करने आया था जानता है किसका घर है ये चल ये से याँ भी नहीं है जो आख घर में गोशाया और तुम लोग को पता भी नहीं चला ऐसे स्क्यूर्टी करचे दुम लोग एजएंसि को इंफर्म कर दो कल से डबल गाड़ चाहिए ठीक है अगली बार से ऐसी गलती वी सब की जाएगी नेके जाएगी जाएगी डेके ज बाबू कभी तो क्या गुड़ निवस है अरे वो भी दे दे अगर तुम्हारा बाबू सब्रे कर पाता तो हम बस केसर को किट्नैप करने ही वाले थे एन मोंके पर इसने बीच मांके सब को चोपट कर दिया इसी सक्कर में सेक्यूर्टी डबर हो गई अब हम कुछ ना कर पाएंगे केसर आरी ओके हाँ मैं ठीक उम्बस दवाईयां गिर गए थी मुझे तुमसे कुछ कहना है केसर I was wrong तुमने मा को बचाने के लिए इंजेक्शन दिया था और मैंने अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन तुम पर निकाल दी वो भी सब के सामने I was scared कि कहीं मा को कुछ ना हो जाए मैं समच सकते हूँ सूरच अपनी मा को ऐसी हालत में देखना आसान नहीं होता पर मुझे आपके बात का बुरा नहीं लगा लेकिन मैं भी आपसे कुछ कहना चाती हूँ मा ने आपको जनम दिया है और मुझे जीवा जितना आप मा से प्यार करते हैं उतना ही मैं भी करती हूँ जिस तरह से आपने उनकी खुशी के लिए अपने आपको पूरी तरह से डेडिकेट किया है वैसे ही मैंने भी किया है जिसे आप उन्हें बिल्कुल भी परेशान नहीं देख सकते जिसे मैं भी नहीं देख सकती इसलिए उनके लिए हम दोनों का फर्स भी बराबर है और अदिकार भी I understand and I I'm sorry C5 आप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री